कि ऊंचाइयों पर उड़ने वाले परिंदे कभी भी दरख्तों से दिल नहीं लगाते हैं। जोखिम किस चीज़ में नहीं है, रिस्क किस चीज़ में नहीं है, हारने का डर कहाँ नहीं है, सभी को होता है, पर हारने से वो लोग डरते हैं जो संघर्ष करना नहीं जानते। तरक्की वही लोग पाते हैं जो रिस्क लेना जानते हैं, तरक्की वही लोग पाते हैं जो जिम्मेदारियां लेना सीखते हैं। दोस्तों, जीवन में परिस्थितियां चाहे जो भी रहे, परिस्थिति चाहे आपके फेवर में हो चाहे आपके अगेंस्ट हो, चाहे कितनी भी बुरी परिस्थिति हो, आप कितनी भी बार हार जाएं, कितनी भी बार आपको हार का सामना करना पड़े, कितनी भी बार हार की शक्ल आपको देखनी पड़े, पर कभी भी हारना नहीं है और कभी भी दोष दूसरों को नहीं देना है। जो लोग खुद दोष लेते हैं, जो लोग खुद रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं अपनी हार की, वो बहुत बड़े विनर्स बन जाते हैं। और जो लोग दूसरों पर गलतियां डालते हैं, दूसरों पर गलतियां थोपते हैं अपनी हार का भी, वो लोग सिर्फ लूजर्स कहलाते हैं, वो सिर्फ एक्सक्यूजेस बनाते हैं। कभी भी दोष दूसरों से देने से बचें। आप कहीं भी हारते हैं, कुछ भी आपके साथ होता है तो उसकी जिम्मेदारी लीजिए। जिम्मेदारी लेना बहुत जरूरी है। और दोस्तों, जब तक आप जिम्मेदारी लेना नहीं सीखेंगे तब तक चैलेंजेस आपके सामने आएंगे नहीं, तब तक उन बुरी से बुरी जो परिस्थिति जीवन में होती है आप सीखोगे नहीं। आपने मूवी देखी होगी, एक पहले एक मूवी गोविंदा की आई थी जिसमें बोलता है कि बड़ा बनने का सपना मैंने देखा है तो उसकी जो भी कोई कीमत होगी ना वो भी मैं ही चुकाऊंगा। तो मतलब ये जो जिम्मेदार जो लोग होते हैं, जो जिम्मेदारी लेना सीखते हैं, जो जिम्मेदारी लेना जानते हैं, वो कभी भी जिंदगी की किसी भी बुरी से बुरी परिस्थितियों से हारते नहीं हैं। क्योंकि करते करते, करत करत अभ्यास के जड़मति हो सुजान। आप बार बार अभ्यास करते रहते हैं, आप हारते हैं फिर खड़े होते हैं, हारते हैं फिर खड़े होते हैं। किसी छोटे बच्चे को कोई उसकी चीज़ दीजिए, अगर वो थोड़ी दूर ऊंचाई पर भी है ना तो कोशिश करता रहेगा जब तक वो गिर नहीं जाता, या फिर उसके आसपास कोई होगा तो उससे मांगता है, पर बच्चा कोशिश जरूर करता है। हम उस बच्चे से तो बदतर नहीं हो सकते। आपको अपनी चीज़ कोई अचीव करनी है, कोई चीज़ आपकी है और वो आपकी ही थी और आपको लेनी है, उसके लिए फाइट कीजिए, लड़िए, उसके लिए डिमांड कीजिए। देखिए, जब तक आप खड़े नहीं होंगे, जब तक आप अपनी चीज़ के लिए फाइट नहीं करेंगे, तब तक वो चीज़ कभी भी आपको मिल नहीं सकती। आपको मांगना तो होगा, और जब तक वो चीज़ को मांगोगे नहीं, लड़ोगे नहीं, बार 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 कोशिश करोगे नहीं, तब तक वो प्रयास पूरे होंगे नहीं, जीत आपको मिलेगी नहीं। मैंने अक्सर लोगों को देखा है कि छोटी मोटी चीज़ों के लिए भी वो लोग कुछ भी गलती हो जाए दूसरे पर डाल देते हैं कि तूने वो चीज़ की। अगर मान लीजिए जिंदगी में कुछ भी कोई बैड थिंग आपके साथ हो जाती है, कुछ भी ऐसी चीज हो जाए जो कि आप एक्सेप्ट नहीं कर सकते जिंदगी में क्यों हुआ, तो भी उसका श्रेय आपको, तो भी उसका ब्लेम दूसरों को नहीं देना है। उसका ब्लेम चाहे श्रेय, देखिए ऐसा होता है जब कोई इंसान जीतता है ना तो उसको बताने वाले, बोलने वाले, उस तारीफ करने वाले एक नहीं हजारों आएंगे और बोलेंगे कि हाँ मैं जानता तो ये कर सकता है। पर जिस दिन आप हारोगे तब आपके अपने ही आप में कमियां निकालनी शुरू कर देते हैं और वो बोलते हैं कि देखा मैंने कहा था ना तुझे ये नहीं करना चाहिए, देखा मैंने कहा था ना जितनी चादर उतने ही पैर फैलाओ, मैंने कहा था कि ऐसा मत करो। दोस्तों, तरक्की वही लोग पाते हैं जो रिस्क लेना जानते हैं, तरक्की वही लोग पाते हैं जो जिम्मेदारियां लेना सीखते हैं। और जब आप कुछ बड़ा करोगे, जब आप कोई लंबी छलांग लगाओगे तो गिरने का भी जोखिम उसमें बना ही रहता है। जोखिम किस चीज में नहीं है, रिस्क किस चीज में नहीं है, हारने का डर कहां नहीं है, सभी को होता है। पर हारने से वो लोग डरते हैं जो संघर्ष करना नहीं जानते, हारने से वो लोग डरते हैं जो अपने ऊपर भरोसा नहीं रखते। जैसा मैं हमेशा आपको बोलता हूं, आपको डेयरिंग होना बहुत जरूरी है, आपके अंदर जो आत्मविश्वास है उसका होना बहुत जरूरी है। आपके अंदर अगर आत्मविश्वास नहीं है, कुछ भी काम करने से पहले एक बार नहीं आप पचास बार सोचोगे। जैसे एक कायर व्यक्ति, डरपोक व्यक्ति अपनी मौत से पहले हजारों बार मरता है, उसी तरह से कभी भी जीवन में जब आप कुछ करते हैं, डेयरिंग रहिए, साथ में ही अपने जो कॉन्फिडेंस आपके अंदर है उसका भरपूर इस्तेमाल कीजिए। और किसी भी तरह से कुछ भी परिस्थिति जीवन में हो जाए, बस आप किसी को ब्लेम नहीं देंगे, उसकी जिम्मेदारी आप खुद लेंगे। क्योंकि जब आपने किया कोई काम तो क्या आपने लोगों से पूछा था? जब आपने पूछा नहीं, दोस्तों होता क्या है कि आप जब किसी से एडवाइस लेने के लिए जाते हो, हमारे देश में तो वैसे भी चलन है, आप एक एडवाइस मांगो दस एडवाइस आपको फ्री मिलेंगी। तो बेहतर है अगर आपको एडवाइस लेनी भी है तो अच्छे किसी एक्सपीरियंस्ड व्यक्ति से लीजिए, और अगर वो अच्छा एक्सपीरियंस्ड आपके साथ है तो मेरा मानना है गलतियां आप करोगे नहीं, और ऐसे लोग जल्दी से आपके साथ होते नहीं। हर किसी के साथ सारथी श्री कृष्णा नहीं होते, हर किसी को ऐसा साथ नहीं मिलता जो आपको भी साथ मिल जाए और हर बुरी परिस्थिति से आप चुटकी बजाकर निकलते चले जाओ, ऐसा नहीं होता। रियल लाइफ में बहुत कम ऐसा होता है, बहुत कम लोगों के मेंटर्स होते हैं, बहुत कम लोगों को बताने वाले होते हैं क्या सही क्या गलत। ज्यादातर लोग अपनी जिंदगी की शुरुआत खुद ही करते हैं, बचपन से ही सीखते हैं कमाना कैसे है, आगे बढ़ना कैसा है। गलतियां होती हैं, गलतियां इंसान से ही होती हैं। अगर गलतियां आपसे नहीं होंगी तो आप भगवान बन जाओगे। तो बेहतर है गलतियां करते हो, गलतियां करते जाओ, आगे बढ़ते जाओ, नया नया कुछ सीखते जाओ, ज्यादा कुछ सीखोगे, सीखते सीखते एक दिन वो वक्त आएगा एक्सपीरियंस्ड हो जाओगे और आपके आसपास के लोग खुद आपसे आके पूछा करेंगे कि क्या मुझे ये करना चाहिए। बस इसके पीछे लॉजिक एक ही है कि आप जिम्मेदारी लीजिए। कुछ भी हो जाए जीवन में उसकी जिम्मेदारी आपको जरूर लेनी है। हारे हो तो हाँ मेरी वजह से हारे हैं, जीते हो तो उसका श्रेय अपने आप को मत दीजिए कभी भी, वो तो फिर एक घमंड कहलाता है। वो नहीं करना है, जीतते जाओ, आगे बढ़ते जाओ। दोस्तों आपने सुना होगा कि ऊंचाइयों पर उड़ने वाले परिंदे कभी भी दरख्तों से दिल नहीं लगाते। ये मेरी बात हमेशा याद रखना और आगे बढ़ते रहना। डरना जीवन में कभी नहीं, डरना एक मौत का नाम है। अपनी इच्छा शक्ति के साथ, अपने कॉन्फिडेंस के साथ आगे बढ़ते चले जाना है।